तो आज मैं बात करूंगा कि हमें हमेशा कोई भी काम टीम वर्क के साथ करना चाहिए। और टीम वर्क का मतलब ही होता है कि एक साथ मिल करके काम करना। और बहुत सारे लोग समझते हैं कि अगर आप लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आप अकेले कभी सक्सेसफुल नहीं हो सकते, आपको टीम के साथ ही आगे बढ़ना होगा। टीम का मतलब ही होता है कि वो टास्क को डिवाइड करती है और आपके सक्सेस को मल्टीप्लाई करती है। जो भी आपके टास्क होते हैं वो कम हो जाते हैं जब आप टीम में बांट देते हैं उस काम को, और आपकी सक्सेस का जो रेशियो होता है वो बढ़ जाता है। इसी तरीके से अगर आप टीम वर्क को समझना चाहते हैं तो आपको एक बहुत सिंपल सी स्टोरी के थ्रू इसको मैं समझाना चाहूंगा। आपने बहुत बार वो स्टोरी सुनी होगी कि एक बूढ़ा बाप रहता है जिसके चार लड़के होते हैं और उनको एक लकड़ियां देता है, वो एक एक करके तोड़ देते हैं, फिर दो दो देता है तो थोड़ी सी ताकत लगती है, जब तीन देता है लकड़ियों को तोड़ने के लिए एक साथ उन गठरों को नहीं तोड़ पाते, चार में तो बिल्कुल भी नहीं तोड़ पाते। ये स्टोरी आपने सुन, सुनी होगी। और ये एक टीम वर्क की ताकत है, यूनिटी is strength. वहां पे यूनिटी की यूनिटी बोलने, टीम वर्क बोलने, इसको और एक तरीके से समझते हैं। जब इंसान अकेले अकेले काम करता है और जब मिल करके काम करता है तो किस तरीके से काम बहुत अच्छे तरीके से होता है। आपने एक स्टोरी जरूर सुनी होगी अपनी लाइफ के अंदर, अगर आपने थोड़ा बहुत भी सुना होगा, बच्चों में सुना होगा, देखा होगा, समझा होगा। आपने कछुए और खरगोश की कहानी पढ़ी होगी और आपको पता है कि वहां पे कछुआ जीत जाता है, ये चीज आपको पता है। क्यों? क्योंकि खरगोश क्या कर जाता है, थक जाता है। अब आप सोचेंगे इसमें टीम वर्क से क्या लेना देना है। आपने तो केवल स्टोरी यहीं तक सुनी है, लेकिन उसके आगे की स्टोरी अब मैं सुना रहा हूं। अब होता क्या है कि रियल लाइफ में अगर देखा जाए तो कछुआ कभी जीत नहीं सकता खरगोश से। सेम स्टोरी में क्या होता है, अगली बार खरगोश को ये चीज समझ आती है कि यार मैंने लाइफ के अंदर गलती कर दी सो करके, आलस नहीं करना चाहिए था मुझे, फिर से एक बार रेस करनी चाहिए मुझे। अब जब दूसरी बार रेस होती है तो इस बार खरगोश जीत जाता है। अब कछुए को ये बात समझ आ जाती है कि ठीक है खरगोश जीत सकता है तो क्या मैं भी जीत सकता हूं क्या, देखते हैं कि क्या होता है। इस बार कछुआ बोलता है कि जगह मेरी होगी, जहां मैं बोलूंगा दौड़ वहीं होगी। खरगोश को कॉन्फिडेंस रहता है कि एक बार मैं जीत ही चुका हूं, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे सोना नहीं है, मैं तो हमेशा भागने वाला हूं। अब बातें समझ आती है दोनों को। कछुआ क्या करता है, एक चाल चल देता है। वो बोलता है ठीक है, हमें इस जंगल से उस जंगल में जाना है, खरगोश बोलता है कोई दिक्कत नहीं, चलेंगे, दौड़ यहीं से स्टार्ट होगी। और दौड़ स्टार्ट होती है और जैसे ही दौड़ स्टार्ट होती है कछुआ तो पीछे रहता है, लेकिन जैसे ही एक जंगल कंप्लीट होता है उस जंगल के पास, जंगल के चारों तरफ एक नदी होती है। अब खरगोश आके वहीं पे टिक जाता है, रुक जाता है और कछुआ पानी में तैर करके पार कर जाता है, उस जंगल में पहुंच जाता है। यानी कि इस बार कछुआ फिर से जीत जाता है जब तीसरी बार रेस होती है। तो खरगोश को एक चीज समझ आ जाती है कि हर एक इंसान की स्ट्रेंथ अलग अलग है। किसी इंसान की कुछ स्ट्रेंथ है तो किसी पर्सन की कुछ और स्ट्रेंथ है। फिर कछुआ वापस लौट के उस जंगल में आता है और खरगोश को वो चीज समझाने की कोशिश करता है। खरगोश समझ जाता है और दोनों बहुत एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अब अचानक क्या होता है, कुछ दिनों बाद उस जंगल में आग लग जाती है। उस जंगल में आग लग जाती है, आग लग जाती है। वही चीज फिर वहां पे काम आती है। हर एक इंसान की स्ट्रेंथ अलग अलग है। इस बार खरगोश बोलता है ठीक है, आ आ जाओ मेरे दोस्त, मेरे पीठ पे बैठ जा। इस बार पीठ पे बिठाता है उस कछुए को खरगोश, और जो जंगल होता है जंगल के बिल्कुल पास तक आ जाते हैं जहां पे नदी स्टार्ट होती है। और वहां पे फिर कछुआ बोलता है दोस्त अब मेरी बारी है नदी पार करने की। और उस उस नदी को पार करने के लिए खरगोश कछुए के ऊपर बैठ जाता है और फिर वो नदी पार करके दूसरी तरफ पहुंच जाते हैं और जंगल में आग लग जाती है। इस तरीके से दोनों अपनी जान बचा लेते हैं। That's the team work. Team work यही काम करती है। अगर हम कोई भी काम टीम के साथ करेंगे, लोगों की यूनिटी के साथ करेंगे, तो बहुत सारा काम हम कर सकते हैं, आसानी से वो काम हो सकते हैं।